हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब और अब बेहत एक्स्क्लूजिफ खबर जो आपका चानल एबीपी न्यूज आपके लिए लाया है राममंदिर ट्रस्स की बैठक शुरू होने से ठीक एक घंटे पहले हम आपको ये जानकारी दे रहे हैं कि रामलला को एक बुलिट ट्रूफ कोटेज में रखा जाएगा इस वक्त की बड़ी खबर जब दिव्वे भवे राममंदिर का निर्मान होगा उस दौरान मंदिर बनने तक रामलला बुलिट ट्रूफ कोटेज में रहेंगे और जानकारी के लिए हम सीधे आपको रखते हैं ले चलते हैं पंकर जा के पास लेकिन उससे पहले एबी पिनियूस पर दर्शन कर लीजे यही वो बुलिट प्रूफ कोटेज है जो जर्मन पाइन से बनाया जाएगा और यहीं रामलला को रखा जाएगा जब तक उनका भवे दिवे राममंदिर नहीं बन जाता तब तक ऐसे ही जर्मन पाइन से बने बुलिट प्रूफ कोटेज में रहेंगे रामलला तो यह अबिपी न्यूस की एक्स्क्लूजिव खबर दर्शन अबिपी न्यूस पर कर रहे हैं आप इस समय हम सीधे आपको लिए चलते हैं पंकज जा के पास पंकज खासियत बताईए जर्मन लला के लिए जब तक मंदिर नहीं बन जाता अब से घंटे भर बात राम जन भूमी ट्रस्ट की पहली बैठक हो रही है बैठक में कई बड़े बातों पर फैसला होना है लेकिन मंदिर कब बनेगा नहीं बनेगा कब बनना शुरू होगा यह अभी तै नहीं है लेकिन इतना तै हो चुका है कि जब तक भब मंदिर नहीं बन जाता है जो टेंट में राम लला है और यह अउध्या के सादू संत बार बार इस बात को लेकर के चिंता जताते रहें कि क्यों ना उन्हें वहां से शिफ्ट करके एक ऐसी जगा ले जाएं जहां पर लोग उनका ठीक से दर्सन कर सके उनकी पूजा पाट कर सके मैं कई बार उस जगा पे गया हूँ जहां राम लला भी विराजवान है मैं आपको ज़रा सा रूपन चाहूंगी चिंता से जादा मुझे लगता है दुख होता था मन उनको ठेस पहुँचती थी लोगों के भक्तों के शद्वालों के कि वो कहते थे कि देखे कि साल में है राम लला तरपाल है पानी उस पे से टपकता है तो कम से कम अब जब तक भव्वे दिवे राम मंदिर नहीं बन जाता तब तक इस बुलेट ट्रूफ कॉटेज में पंकच अब वही कर रहा तक जब दर्सन करने जाते हैं तो लोहे की छड़ों के बीद से आपको दो सेकेंड का वक्त मिलता है और जब दर्सन करके निकलते थे लगता नहीं था कि कुछ अच्छे भाव हैं अगर ये कॉटेज में जो आप देख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर इसी तरीके का वो मेकसिट टेंपल कह सकते हैं जो की कॉटेज जर्मन पाइन से बना हुआ है 14 बाइ 22 का और इसी में राम लला यानि भगवान राम जिनकी बाल रूप में पूजा होती है चुकि वह वहाँ पर जन्मे थे चारो भाईयों के साथ उनकी लोग पूजा पाठ वहाँ पर कर सकेंगे जब तक मंदिर नहीं बनता है भगवान राम इसी में रहेंगे